Alright guys, welcome to Wave Trading India. My name is Dev. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Nifty के बारे में, पोटेंशियल स्ट्रक्चर, पोटेंशियल पैटर्न के बेसिस पे आने वाले वीक एंड आने वाले मंथ में हम लोग क्या एंटिसिपेट कर सकते हैं यहाँ से, जब मार्केट ने क्लोज करा है 16,350 के आसपास। So without wasting time let's get started. Alright, तो हम इसके पहले इस वीक की बात करें, मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरी की पूरी वेव आप यहाँ से देख रहे हो, जो यहाँ 2020 कोविड के बाद से स्टार्ट हुई है, जिसने 2021 में अक्टूबर के आसपास हाई बनाया है, ये पूरा का पूरा जो करेक्शन आप देख रहे हो ये इस पूरी वेव का हो रहा है। और ये जो करेक्शन है हम लोग एंटिसिपेट कर रहे हैं as a W X Y X और जेड। और ये जो जेड वेव है हम इससे एंटिसिपेट कर रहे हैं कि ये मिनिमम आपके 15,500 को टैग करे और उसके साथ साथ अगर फर्दर कंसोलिडेशन आता है तो market coming days and coming week में 14,200, 14,500 के आसपास एंटिसिपेट किया जा सकता है। पर ये स्ट्रक्चर, ये पैटर्न रहेगा डेली एंड वीकली के बेसिस पे। इस वीक आप लोग क्या एंटिसिपेट करोगे, ये बीच में ये जो करेक्शन हो रही है उसे किस तरह से आपने एंटिसिपेट करना है, क्योंकि अगर आप लास्ट वीक की एंटिसिपेशन देखो तो इस पीस में आप देखो 1 2 3 4 5 और इस 4 में जो बेसिक करेक्शन है वो आप इस तरह से एंटिसिपेट कर सकते हो as a impulsive piece A B and C. उसके बाद आप एक डाउन साइड एंटिसिपेट कर सकते हो। यहाँ पर ये जो पीस है इसने यहाँ पर क्या चेंजेस करे हैं और यहाँ से अब हम इस पैटर्न को किस तरह से स्टडी करेंगे वो हम देख सकते हैं। सो, फिलहाल के लिए मैं आपको बता दूं कि I think जो ए बी सी पैटर्न का स्ट्रक्चर है वो हम लोग एंटिसिपेट कर रहे हैं 19 मई के आसपास से। ये ट्रेडिंग रूम का स्नैपशॉट है जब मार्केट का प्राइस 15,950 के आसपास था। I think last video में मैंने आपको ये अपडेट ऑलरेडी बता दिया है। मार्केट से आप यहाँ से एंटिसिपेट कर सकते हो goes back up and comes back down. इस कम्स बैक डाउन में यहाँ पर देखो ये जो पीस नीचे जा रहा है इसे सीधा इम्पल्सिवली गिरना चाहिए इसकी तरह। हुआ क्या है यहाँ पर सिनारियोस पैटर्न्स किस तरह से बदले हैं। यहाँ पर पैटर्न आया नीचे और उसके बाद फर्दर कंसोलिडेशन और उसके बाद ये स्लोली स्लोली इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है चैनल बनाता हुआ, और उसके बाद सीधा मार्केट ब्रेकआउट कर चुका है। अब इस बेसिस पे हम लोग ये एंटिसिपेट कर सकते हैं कि देव ये तो हो चुका है, होने के बाद तो हम लोग इसे चैनल भी देख सकते हैं, यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि 618 या 786 का रिट्रेसमेंट आ गई है। ये क्या पैटर्न को हम लोग इस पैटर्न में जब यहाँ पर हो या फिर यहाँ पर हो तब एंटिसिपेट कर सकते हैं कि ये जो पैटर्न है यहाँ से गिरकर यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा और यहाँ से रिवर्स कर देगा। देखो अगर आपको Wave Analysis की अच्छी नॉलेज है, चार्ट पैटर्न्स आप ऑलरेडी जानते हो, तो जब आप यहाँ पे ऑलरेडी सेल करोगे तो आप ऑलरेडी पैटर्न के जो चेंजेस है वो देख सकते हो और यहाँ पर अपने प्रॉफिट बुक कर सकते हो। अगर ट्रेडिंग रूम की ही बात करें तो ये स्नैपशॉट मैंने ट्रेडिंग रूम में अपडेट करा है, 25 मई का ही ये स्नैपशॉट है। इस वीडियो को या तो मैं इस आ, ये जो वीडियो है ये मार्केट अपडेट है इसकी एंड में आपको अपडेट कर दूंगा, इस वीडियो को लगा दूंगा, या फिर ये जो ट्रेडिंग रूम का वीडियो है वो मैं आपको मंडे को इस चैनल पे अपडेट कर दूंगा ताकि आप ये देख सकें कि जब मार्केट यहाँ पर है तब आप इससे किस तरह से एंटिसिपेट कर सकते हैं कि मार्केट सीधा जाने की बजाय यहाँ पर मार्केट आएगा, ये पोटेंशियल बाइंग अपॉर्चुनिटी बनाएगा और उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा। और जब मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है तो उसे किस तरह से रीड करना है, बहुत सिंपल है। अगर आप पैटर्न्स एंड स्ट्रक्चर समझते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट ने 27 मई का स्नैपशॉट है, यहाँ पर देख सकते हो आप कि 1 2 3 4 5 5 वेव के बाद आप दोबारा एंटिसिपेट करोगे प्रीवियस वेव की डाउन साइड। ये सारे वीडियोस मैं आपको इस वीडियो में या फिर मंडे का एक जो वीडियो रहेगा इस चैनल पे वो आप चेकआउट करें, आपको डिटेल्स में बहुत अच्छे से पता चलेगा ये सब चीज़ें होने के पहले आप किस तरह से एंटिसिपेट कर सकते हो। अगर आप ट्रेडिंग रूम के मेंबर नहीं हैं, अगर आप इस चैनल के मेंबर नहीं हैं तो do check out this videos. इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि जो पैटर्न है, स्ट्रक्चर है, ये अब अगर यहाँ से गिरता तो ये सिंपल होता है ए बी सी। अब इसने करा क्या है, ये वेव एक्सटेंड कर दी है। तो इस वीक आप क्या एंटिसिपेट कर सकते हो, देखो अब ये पैटर्न कितना कॉम्प्लेक्स रहेगा वो तो मार्केट डिसाइड करेगा, बट ये जो पीस है यहाँ पर, ये आप इसको जेड वेव तभी एंटिसिपेट कर सकते हो जब ये करेक्टिव स्ट्रक्चर है, ये जो रेड बॉक्स मैंने आपको यहाँ पे बना के दिया है इसके बीच में ये पैटर्न यहाँ पर ख़त्म हो और उसके साथ साथ यहाँ पर सेल सेटअप्स प्रोवाइड करें, which means कि यहाँ पर जेड वेव की फॉर्मेशन, इस वेव के जो लोअर की टैगिंग की पॉसिबिलिटी है वो सीन एंड सिनारियोज इस रेजिस्टेंस के रहेंगे। तो आने वाले कमिंग वीक में अगर हमने रेजिस्टेंस एंटिसिपेट करने हैं तो हम लोग यहाँ से एंटिसिपेट करेंगे, which means 16,600 का ये अपर बैंड है और उसके साथ साथ जो लोअर बैंड है वो 16,400 के आसपास से स्टार्ट होता है। Which means अगर आप सिंगापुर Nifty को देखो यहाँ पर तो 16,435 के आसपास, मतलब कि इस जो लोअर साइड का बैंड है यहाँ पर सिंगापुर Nifty ऑलरेडी पहुंच चुका है। तो most probably Monday gap up रहेगा, पर गैप अप के साथ साथ मार्केट इस रेजिस्टेंस टेरिटोरी में आएगा। अगर आप ऑलरेडी बाइज में हैं, यहाँ से अगर आप लोग बाइज में हैं मार्केट के, जो आप इस वेव को एंटिसिपेट कर रहे हैं, तो अपने प्रॉफिट को लॉक करते चलें। अगर आप फ्रेश बाइज प्लान कर रहे हैं तो कोशिश करें कि ये जो रेजिस्टेंस है उसे वायलेट होने दें, क्योंकि ये जो पैटर्न एंड स्ट्रक्चर आपके सामने दिख रहा है ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर अभी करेक्टिव है और करेक्शन की जो फॉर्मेशन है, जैसे ही ये करेक्शन कंप्लीट होगा हमने एंटिसिपेट करना है last piece towards the down side, और जैसे ही ये डाउन वेव कंप्लीट होगी हमने एंटिसिपेट करना है next possible wave. So coming months के लिए वीकली एंड डेली स्ट्रक्चर्स पर हम हैं करेक्टिव स्ट्रक्चर में, वो चेंज नहीं हुआ है। नेक्स्ट वीक के जो पोटेंशियल है, आप नेक्स्ट वीक पॉजिटिव हो सकते हो, बट लार्जर स्केल पर आप नेगेटिव रहोगे।
on the Nifty structure. So regardless the factor, regardless आपको ये 300-200 पॉइंट जो अप एंड डाउन रैंडमली दिखते हैं, आपको लगता है कि आज मार्केट डाउन है, आज मार्केट अप है, अगर ऐसा करेंगे तो आप इस न्यूज़ चैनल की तरह हो जाएंगे, इंडिकेट या रीड कर रहे हो जो मार्केट में हुआ है। अगर मार्केट में हमने ट्रेड करके एंटिसिपेट करना है, यहाँ से प्रॉफिट्स गेन करने हैं, तो ट्रेडर को मार्केट से एक कदम आगे रहकर चीज़ें एंटिसिपेट करनी होगी और उसके साथ साथ पैटर्न्स एंड स्ट्रक्चर समझने होंगे कि कहाँ पर वो पैटर्न चेंज हो सकते हैं या बदलाव आ सकते हैं, और उसके साथ साथ आप चीज़ों को एंटिसिपेट करोगे। सो रिगार्डलेस द फैक्टर, आप हो करेक्टिव स्ट्रक्चर में। इस वीक के जो अपर साइड के रेजिस्टेंस हैं 16,600 के हम लोग एंटिसिपेट कर सकते हैं। सपोर्ट की बात करें तो यस्टरडे के सेशन में मैंने ट्रेडिंग रूम के जो मेंबर हैं उन्हें 16,200 बताया है, पर क्योंकि सिंगापुर Nifty 16,400 के आसपास ऑलरेडी ट्रेड कर रहा है तो मोस्ट प्रॉब्ली जो सपोर्ट है वो 16,350 जो अभी की क्लोजिंग है वही बन जाता है। So in support and upper level and lower level पे आप फोकस करें, वेव को अभी करेक्टिव समझे, इसे इम्पल्सिवली नेक्स्ट पॉसिबल जो ऑल टाइम हाई है वो तो मैं एंटिसिपेट नहीं कर रहा हूँ, उसका रीज़न भी है एक्चुअली। ये जो वेव आप यहाँ पर देख रहे हो, अगर यहाँ पे all time high market tag भी करता है तो regardless the scene and scenarios ये सस्टेन नहीं करने वाला है। जैसे ये पीस आपका हाइस को टेकन आउट करेगा, बहुत हाई चांस है आप दोबारा यहाँ पर इन डाउनवर्ड स्ट्रक्चर को रिक्लेम करोगे, which means healthy up move के लिए healthy structure for the upper side. ये जो वेव आप देख रहे हो अपसाइड की, इसे अगर सस्टेन करना है तो मार्केट ने अपने आप को डीप करेक्शन यहाँ पर करना पड़ेगा, और क्योंकि हम जेड वेव के जो स्ट्रक्चर है उससे बाहर निकले नहीं हैं तो हम लोग अभी वही एंटिसिपेट कर रहे हैं। So that's the Nifty from my side guys. इसके अलावा जो वीकली Live Session है मैं इस वीक कंडक्ट करूँगा। आई थिंक मोस्ट प्रोबेबली ये जो ग्रुप है, एक्चुअली ये तो हमारा प्राइवेट ग्रुप है, पर ये जो पब्लिक ग्रुप है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसे ज्वाइन कर लें। हम लोग इस वीक Live Session कंडक्ट करेंगे and I will see you in the live session. So आप अपने questions and queries regarding the markets पूछ सकते हैं। With that said done guys, this was Dev, thank you so much, signing off.